Hello everyone and welcome to my channel. मेरा नाम है varun kumar और मैं हूं आप लोगों का IndianBullionaire। आप लोगों के सामने आई है एक स्पेशल डिलीवरी डायरेक्टली एक रिफाइनरी से। चलिए अब अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं कि इसके अंदर क्या आया है। तो हमें भेजा है mmtc pamp ने कुछ प्रोडक्ट जो आज इस वीडियो में हम करेंगे review. This is a very nice looking goodie bag. इसे खोलते हैं क्या क्या है। ओह, so we don't have one, हमारे पास दो दो प्रोडक्ट्स आए हैं। आइए देखते हैं क्या भेजा है उन्होंने। Oh, oh, okay, major changes now. Let's check this first. More precious, more memorable. Welcome to mmtc pamp. 24 karat triple nine point nine purest gold, superior Swiss craftsmanship, positive tolerance, LBMA, good delivery refiner, India's only good delivery refinery for gold and silver. So product देखते हैं। We have received a lotus gold bar. जो ब्रोशर आया है उसे देख लेते हैं। And here is the complete catalogue. Wow, मतलब वाव फैक्टर तो हमेशा ही आता है। सबसे पहले जो है हम इसका ये प्लास्टिक रिमूव कर देते हैं। बहुत ही सेटिस्फैक्शन वाला काम है ये। तो यहाँ पर सबसे ऊपर आप देख सकते हैं mmtc pamp का logo, followed by Swiss excellence made in India, same 24 carat triple nine point nine purest. ये हमारा ब्यूटीफुल बार। नीचे जो है हमारा LBMA good delivery refiner. Reverse में अगर आप देखोगे तो ऊपर सर्टिफिकेट नंबर दे रखा है, सेम जो है आपको प्रोडक्ट पे दिखेगा एज यूजुअल। लेफ्ट साइड में एक बारकोड है, आप इसे स्कैन करेंगे तो वो आपको प्रोडक्ट कोड के अलावा जो ये आपका सीरियल नंबर है वो भी शो करेगा। यूनिक सीरियल नंबर के साथ साथ ये एक यूनिक बारकोड भी है जो हर एक सर्टिफिकेट में डिफरेंट प्रिंट होता है। मैन्युफैक्चर्ड आप देख सकते हैं अक्टूबर 2021। मेटल वेट है इसका 10 ग्राम, फाइननेस है इसका ए यू ट्रिपल नाइन पॉइंट नाइन यानी कि 24 कैरेट gold. एमआरपी आप यहाँ देख सकते हैं 90,000। एमआरपी इसलिए दे रखा है क्योंकि कंपनी के रूल्स हैं और उसी के साथ साथ ये लोग उस चीज को प्रिंट करते हैं। यहाँ सर्टिफाइड एसियर और उनका सिग्नेचर। यहाँ अगर आप देखोगे तो लिखा है produce to the finest craftsmanship and global quality standards, produced by BIS certified refinery, exempted from hallmarking. और ये जो लेटेस्ट सर्टिफिकेट्स में नया एडिशन इन्होंने डाला है वो है scan QR code to register your product. आप इसे स्कैन करेंगे और आप अपने प्रोडक्ट को रजिस्टर कर सकते हैं mmtc pamp के डेटाबेस पे। नीचे अगर आप देखोगे तो लिखा है manufactured by mmtc pamp India private limited. इनका जो एड्रेस है रिफाइनरी का, इनका ईमेल एड्रेस भी है एंड देयर वेबसाइट। पहले दूसरे प्रोडक्ट को भी बॉक्स में से निकालते हैं, देखते हैं क्या आया है। And here is the second product. तो अगर आप इन दोनों प्रोडक्ट्स को देखोगे तो ये दोनों जो हैं हमारे नेशनल सिंबल्स को रिप्रेजेंट करते हैं। स्टार्ट करते हैं आइकॉनिक लोटस डिजाइन से। तो यहाँ पर हमारा लोटस बना हुआ है, हाथ बने हुए हैं। लोटस जो है आपका पूरा फ्रॉस्टेड gold से है। पीछे अगर आप देख सकते हैं तो सारा का सारा शाइनी रिफ्लेक्टिव gold है। It's kind of semi frosted जो कि एक डिफरेंट लुक देता है। स्क्रैचेस बिल्कुल नहीं है। रिवर्स साइड में अगर आप देखोगे सबसे ऊपर mmtc pamp का लोगो है। उसके बाद आपका डिनोमिनेशन है that is 10 grams and then you have fine gold triple nine point nine fineness का। एंड सबसे नीचे आपको एक सीरियल नंबर दिखेगा। Just look at the detailing.
मतलब फ्रॉस्टेड gold से आपका पीकॉक बना है एंड उसके फेदर्स, हर एक डिटेल बहुत प्यारी है। अगर हम इसके एजेस की बात करें एज यूजुअल स्पॉटलेस, तो यहाँ प्रोडक्ट पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ ऊपर मोर के पंख बने हुए हैं, ब्यूटीफुल। MMTC PAMP का लोगो 5 ग्राम जो कि वेट है इसका, triple nine point nine fineness, fine gold and serial number. और नीचे आपका जो डिज़ाइन है वो सेम रिपीटेड है बट इन्वर्टेड। तो इधर साइड बाय साइड अगर आप देखना चाहते हैं कि 10 ग्राम और 5 ग्राम में क्या डिफरेंस होता है, you can clearly see that. तो यहाँ आपको एजेस से जो है इसका थिकनेस का भी आइडिया मिल जाएगा। इट्स डबल, लेंथ में भी ये वाला जो है थोड़ा लंबा होगा because it's very obvious weight is double. अगर आप ये लोटस वाला बार खरीदना चाहते हैं तो gold में आपको बताना चाहता हूँ कि आप ये 1 ग्राम से लेके 100 ग्राम के डिनोमिनेशन में खरीद सकते हैं। और ये जो सेम डिज़ाइन है ये कॉइन में भी अवेलेबल है, जो कि आप 0.5 ग्राम से लेके 10 ग्राम में खरीद सकते हैं। ऑन द अदर हैंड अगर आपको ये पीकॉक वाला डिजाइन पसंद आया है तो मैं आपको बता देता हूँ ये आपको बार के फॉर्म में मिलेगा 2 ग्राम्स, 5 ग्राम, 10 ग्राम एंड 20 ग्राम्स में। अब हम बात करने वाले हैं top 7 रीजंस कि क्यों आपको MMTC PAMP का gold खरीदना चाहिए इस festive season में। तो आइए शुरुआत करते हैं पहले वाले पॉइंट से, जो कि है purest gold. अगर आपको नहीं पता है तो MMTC PAMP के जो प्रोडक्ट्स होते हैं वो triple nine point nine plus purity के होते हैं। आपने 995 सुना है, आपने ट्रिपल नाइन पॉइंट जीरो सुना है, ये nine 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 point nine plus क्या है? Nine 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 point nine plus का ये मतलब है कि आपका अगर प्रोडक्ट इन्होंने बोला है कि ट्रिपल नाइन पॉइंट नाइन का है तो वो कम से कम ट्रिपल नाइन पॉइंट नाइन का ही निकलेगा। इनफैक्ट उससे ज्यादा भी आगे जो डेसिमल्स हैं उस तक प्रिसीजन इसका जाता है। तो इंडिया में आपको MMTC PAMP के जो gold एंड सिल्वर प्रोडक्ट्स हैं वो हाईएस्ट क्वालिटी के मिलेंगे। ट्रिपल नाइन पॉइंट नाइन प्लस ये भी डिनोट करता है कि इनकी जो मशीनरी है उसका जो प्रिसीजन है वो इतना हाई है कि वो आपका प्रोडक्ट कम प्योरिटी का बिल्कुल नहीं निकलेगा। एंड उससे ये भी पता चलता है कि जो वेट है वो भी एक्यूरेट निकलेगा। आप यही चाहेंगे कि जिस प्योरिटी और जिस वेट के लिए आप पैसा दे रहे हैं आपको वही प्योरिटी और वही वेट मिले, और वो MMTC PAMP इंश्योर करती है। सेकेंड पॉइंट है एक्स्ट्रा वेट, यानी कि इसमें कोई भी नेगेटिव वेट टॉलरेंस नहीं निकलेगा। इनफैक्ट आपको पॉजिटिव वेट टॉलरेंस मिलेगा। अब वेट टॉलरेंस क्या होता है? जैसे आपके gold सिल्वर प्रोडक्ट्स रिफाइनरी में बनते हैं तो चांस हो सकता है कि किसी एक स्टेज, मैन्युफैक्चरिंग स्टेज पर आकर कोई फॉल्ट आ जाए जिसके वजह से आपके वेट या प्योरिटी में एक एरर आ जाए। यहाँ पर MMTC PAMP ये इंश्योर करता है कि ऐसी चीज बिल्कुल नहीं होगी। जितना वेट इन्होंने मेंशन करा है उससे कभी कम तो बिल्कुल नहीं निकलेगा, उसे हम कहते हैं नेगेटिव वेट टॉलरेंस। उल्टा जितना आपको वेट बताया गया है उससे हमेशा आपको थोड़ा सा ज्यादा मिलेगा। मेरे पास इस हाथ में कुछ ब्रांड्स हैं जिनका वेट टॉलरेंस 20 से लेके 50 एमजी तक है। ये जो है पॉजिटिव में जरूर जाता है लेकिन नेगेटिव में भी जाता है। और ये सब आपको कब पता चलता है कि इसकी वैल्यू कितनी कम है? जब आप उसे बेचने जाएंगे। तो उस शौक से बचने के लिए MMTC PAMP ने इंश्योर करा है कि वो लोग पॉजिटिव यानी कि हमेशा आपको एक्स्ट्रा वेट डालकर आपके gold कॉइन्स या सिल्वर कॉइन्स आपको देंगे। थर्ड पॉइंट है 100% बायबैक अश्योरेंस।
मुझे आपने बोलते सुना होगा कि जो ब्रांड अपना सामान वापस ले सकती है, मतलब उसे पता है कि वो एग्जैक्टली क्या बेच रही है। तो ये सेम पॉइंट जाता है mmtc pamp के साथ। अगर आप बायबैक avail करना चाहते हैं, यानी कि इनका प्रोडक्ट इन्हीं को वापस बेचना चाहते हैं, तो मैं आपको बता देता हूँ इनके रिटेल आउटलेट्स हैं 12 से भी ज्यादा सिटीज में, जहां पर जाकर आप इस फैसिलिटी को avail कर सकते हैं। बहुत सारे लोग कहते हैं कि बाय और सेल के प्राइस में इनका इतना डिफरेंस है, वो क्यों? उसी चीज को समझाने के लिए यहाँ पर मैं आपको ये रीजंस बता रहा हूँ जिसके वजह से आपका प्रीमियम प्रोडक्ट में बढ़ जाता है। क्या आप चाहेंगे कि आपकी gold की प्योरिटी जितना आपने खरीदा उससे कम निकले? नहीं, तो फिर आपके पास ये ऑप्शन। क्या आप चाहते हैं जितना आपने पैसा दिया उससे कम आपको gold मिले? वो भी नहीं चाहते हैं, तो उन सब के लिए आपको एक प्रीमियम तो पे करना पड़ता है। फोर्थ पॉइंट है डिजाइन्स। आपने ऑब्जर्व करा होगा कि ज्यादातर जो उनके प्रोडक्ट्स हैं वो कुछ नेशनल सिंबल्स को रिप्रेजेंट करते हैं। जैसे अभी हमने लोटस के बारे में बात करा, फिर हमने पीकॉक के बारे में बात करा, उसी के साथ साथ बैंयन ट्री अगर आप देखेंगे वो भी हमारा एक नेशनल ट्री है। जो आप लोग ये लोटस देख रहे हैं वो उनका फ्लैगशिप और पेटेंटेड डिजाइन है। mmtc pamp में आपको ये याद रखना है कि आपको एमएमटीसी के अलावा पैम्प स्विट्जरलैंड का भी एक टच मिलता है, यानी कि Indian and Swiss both. PAMP Swiss की जो क्राफ्टमैनशिप है, जो टेक्नोलॉजी है, जिस टेक्नोलॉजी के वजह से हमें मिरर लाइक फिनिश मिलती है उनके प्रोडक्ट्स में और परफेक्ट एजेस। और एक चीज जो हम भूल नहीं सकते वो ये है कि mmtc pamp नए डिजाइन लेकर आता है मेरे जैसे और आप जैसे इन्वेस्टर और कलेक्टर के लिए, जिसको देखते ही आपका मन करेगा कि आप उसे अपने कलेक्शन में ऐड कर दें। फिफ्थ पॉइंट है कि mmtc pamp जो है इंडिया की लार्जेस्ट रिफाइनरी है फॉर gold एंड सिल्वर, और इंडिया की ये पहली रिफाइनरी है जिसे एलबीएमए का अक्रेडिटेशन मिला हुआ है। पूरे एशिया में दो रिफाइनरीज हैं, उसमें से एक है mmtc pamp। अब बात करते हैं एलबीएमए के बारे में। एलबीएमए का मतलब है London Bullion and Market Association. अब ये लोग क्या करते हैं, ये एक एसोसिएशन है जो लंदन बेस्ड है। इसका काम है कि ये मॉनिटर करे जो ट्रेड हो रहा है वर्ल्ड वाइड gold से रिलेटेड या प्रेशियस मेटल से रिलेटेड, तो इसको इंटरनेशनल मार्केट में काफी बड़ा माना जाता है। एलबीएमए इंश्योर करता है highest level of leadership, integrity और ट्रांसपेरेंसी जो पूरी दुनिया के प्रेशियस मेटल्स की इंडस्ट्री में मान रखता है। तो जैसे प्रेशियस मेटल्स की सोर्सिंग, कहां से सोर्सिंग हो रही है, क्या लीगली हो रही है कि नहीं, ये सारे जो स्टेप्स हैं और जो स्टैंडर्ड्स हैं, जो प्रोसीजर्स हैं, उन सबको मीट करते हैं कि नहीं कोई रिफाइनरी, वो एलबीएमए इंश्योर करती है। सिक्स्थ पॉइंट है packaging and unique serial numbered certificate. अगर आपने यहाँ देखा होगा तो हर एक प्रोडक्ट पे एक यूनिक सीरियल नंबर है। आपका जो सर्टिफिकेट है उस पर भी सीरियल नंबर है, बारकोड जो है उसका स्कैन करोगे तो भी आपको वो जो यूनिक सीरियल नंबर है वो शो करेगा।
तो it's not like same certificate जो है बार बार प्रिंट कर रहे हैं, नहीं, ये एक एडेड स्टेप है जो मैन्युफैक्चरिंग या प्रोसेसिंग में लगता है। काफी लोगों का यहाँ पर यह सवाल होगा कि ये gold bar है लेकिन इसमें कोई हॉलमार्क तो नहीं है, ऐसा क्यों? मैं आपको बता देता हूँ, बीआईएस ने कोई भी ऐसा रूल नहीं निकाला है कि gold coins, बार्स या बुलियन के लिए आपको बीआईएस हॉलमार्क कराना ही पड़ेगा। It is not mandatory. Even though MMTC-PAMP की जो gold रिफाइनरी है वो बीआईएस लाइसेंस्ड रिफाइनरी है। और अगर आप अभी भी कोई सर्टिफिकेट ऑफ ऑथेंटिसिटी ढूंढ रहे हैं तो मैं आपको बताता हूँ, ये जो सर्टिफिकेट है यही आपका सर्टिफिकेट ऑफ ऑथेंटिसिटी है। जो ये नए सर्टिफिकेट्स आए हैं इसमें जैसे मैंने आपको बताया था ये बारकोड है जिसे आप स्कैन करेंगे तो सीधा आप रजिस्टर कर सकते हैं mmtc pamp की वेबसाइट पर और उनके डेटाबेस में चला जाएगा ये स्पेसिफिक प्रोडक्ट किसने खरीदा है। जो सेवेंथ और फाइनल पॉइंट है वो है वाइड रेंज ऑफ प्रोडक्ट्स। यहाँ आपको लोटस का बार, लोटस का कॉइन, पीकॉक डिजाइन, तोला, लव फॉर एवर, काफी कुछ दिख रहा है। लेकिन ये चीज यहाँ पर स्टॉप नहीं होती है। अगर आप इनकी प्रोडक्ट लिस्ट को देखेंगे तो वो इतनी लंबी है कि आपका मन करेगा धीरे धीरे सब कुछ ऐड कर लिया जाए। मेरा भी यही मन करता है टू बी ऑनेस्ट। अभी रिसेंटली उन्होंने दिवाली 2021 के लिए भी एक नया प्रोडक्ट लॉन्च करा है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आप जाकर उसे भी खरीद सकते हैं। तो कंक्लूजन में मैं ये कहना चाहूंगा कि मैंने बहुत सारे ब्रांड्स एक्सप्लोर करे हैं, अप्रॉक्सीमेटली 40 ब्रांड्स यानी कि 40 ब्रांड्स। बट अगर हम प्रीमियम या ओवरऑल की बात करें तो mmtc-PAMP एक ऐसा ब्रांड है जब भी उसका प्रोडक्ट अनबॉक्स करते हैं तो एक वाव वाली फीलिंग आती है। जैसे कि इस वीडियो के शुरुआत में भी मैंने वाव बोला था, तो ये वाव जो है वो कंसिस्टेंट रहता है। एंड I hope आगे जो जो प्रोडक्ट्स mmtc-PAMP निकालते रहे वो हमें वाव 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 ही करते रहे। मैं तो वेट नहीं कर सकता हूँ कि कब mmtc-PAMP के और प्रोडक्ट्स मैं अपने स्टैक में डालूंगा। आप लोग भी मुझे बताएं कि आप कौन सा mmtc pamp का प्रोडक्ट अपने स्टैक में लाना चाहते हैं। वीडियो एंड करने से पहले मैं thank करना चाहता हूँ mmtc pamp का, जिन्होंने आज की ये वीडियो स्पॉन्सर करी है और हमें ये ब्यूटीफुल प्रोडक्ट्स भेजे हैं जो हम इनके मदद से रिव्यू कर पाए हैं। I hope आप लोगों को आज की ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो जल्दी से लाइक करें फॉर mmtc pamp। मेरे लिए करना है तो मेरे लिए भी कर सकते हैं, लेकिन mmtc pamp के लिए एक लाइक ड्रॉप करें। कमेंट करें अपने थॉट्स कि आपको mmtc pamp कैसा लगता है, आपका सबसे फेवरेट प्रोडक्ट कौन सा है और क्या-क्या आप नए डिजाइन चाहते हैं। शेयर करें इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। सब्सक्राइब करें इस चैनल को और बेल आइकन को जल्दी से क्लिक कर दें नोटिफिकेशंस के लिए। So in the end, thanks for watching.